रिष्टे हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी सौगात होते हैं, क्योंकि हमारे रिष्टे ही हैं, जो हमारी जिंदगी को खास बनाते हैं, हमारा भी है कोई अपना यहां इस बात का एहसास देलाते हैं, सही में हमारे लिए बेहत खास होते हैं ये रिष्टे, बिना इनके हमारी अधोरी है, यह रिष्ते हैं, जो हमारी जिंदगी को खुबसूरत बनाते हैं, या हम उसे इनी के थू जिले परक्रह़ बनाते हैं, रिष्तों दे हमारी जिन्दगी जो है, भौछाट बहुत अच्छी हो सकते हैं, क्यों? क्योंकि हम जब पैदा होते हैं तो सबसे पहला रिष्टा होता है हमारी अपनी मा से, हमारे अपने परिवार से मा, बाप, हमारे दादा, दादी, नाना, नानी, तो बच्पन से ही ये शब्ध हमारी जिन्दगी में आ जाता है, यानि कि जैसे ही हम पैदा होते हैं, हमा कि एसाथ खुबसूरती के साहते हैं या हर जगह हर किसी की बात में कहीं न कहीं कोई मतलब निकालते हैं क्या हम जिन्दगी को खुबसूरत जीना चाहते हैं अगर हां तो इन रिष्टों के साथ हमें जीना, सीखना चाहिए और इनी रिष्टों के साथ अपनी जिन्दगी को खुबसूरत बनाना चाहिए लेकिन इनसान की फितरत होती है कि वो हर चीज को नाप तोल कर देखता है हर चीज के नफा नुकसान गिनाने लगता है और कई बार यही गल्ती हम रिष्टों के साथ भी कर बैठते हैं हमारे लिए रिष्टे कितने ही खास क्यों न हो हम उनका इम्तिहान लेना नहीं बूलते लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि देखने में सोना और पीतल दोनों ही पीले नजर आते हैं लेकिन इनका ये मतलब हरगेज नहीं कि दोनों एक जैसे हैं सोना हमेशा सोना ही रहेगा और पीतल सिर्फ पीतल इसलिए बेवजा रिष्टों की पैमाईश और उधेड बुन के चक्कर में ना भजें इन्हें निभाते हुए आपको trust होना चाहिए faith होना चाहिए जिसके साथ भी हो कोई भी relation हो husband and wife का हो mother and daughter का हो mother and son का हो brother and sister का हो couples का हो किसी का भी relationship हो सास-बहू का हो यहां पर सबसे पहले चाहिए trust trust and faith जब हम एक दूसरे के ऊपर ब्लाइंड फेट करते हैं तो हमारी रिलेशन्शिप अच्छी रहती है हां अकल-मंदी इंफेक्ट अकल का इस्तमाल करना भी जरूरी है लेकिन यहां पर सस्पिशन को मत आने दें यहां यह ना समझें कि इन्हें मुझसे क्या चाहिए यह मेरे सा अच्छे से बिएव करता है तो यह याद रखिए कि अगर आप अपने रिलेशन्शिप को स्ट्रॉंग बनाना चाहते हैं तो यह सस्पिशन यह जो आवाज आपके दिमाग में 24 घंटे घूमती रहती है आपने इससे मुक्ती पानी है इससे चुटकारा पाना है और अपने रिलेशन्शिप को स्मूथली बैलेंस वे में ले कर चलना है कहते हैं वक्त से बड़ा और कुछ नहीं और वक्त खुद बाखुद हर किसी का इम्तिहान पलभर में ले ले लेता है और तस्वीर का साफ रुख हमारे सामने लाकर रख देता है इसी तरह रिष्टों में भी अ रिष्टों का इम्तिहान नहीं लेना चाहिए आप जितना सॉफ्ट रहेंगे जितना हमबल रहेंगे उतने आपकी रिलेशन्शिप अच्छी रहेगी हां जब आप किसी की हेल्प करते हैं तो यह अगर आपका नेचर है तो आप आप आउट फ़ वे भी जाकर किसी को मदद करते हैं जब भी उनकी जरूरत होती है लेकिन अगर आप ऐसा करते हैं तो जरूरी नहीं है कि हर कोई आपके जैसा ही करें हर इंडिविज्यल की अपनी आइदेंटिटी है अपना फॉर प्रोसेस है और वह अपने फॉर्ट प्रोसेस के साथ ही चलता है हो सकता है आप हर टा यह लोग भी मेरी ही मदद करेंगे मैं कहूंगी यह शायद सब तो आपके शाद दिमाग में आता भी नहीं होगा आपके अंदर के expectation आजाती होगी कि हाँ यह लोग भी मेरे बुरे वक्त में मेरे साथ रहेंगे जरूरी नहीं है हो सकता है जब आपका बुरा वक्त हो तो आपके पास कोई नहीं हो इस चीज़ से अपना मन मेला ना करें बुरा ना माने कि कोई आपके पास नहीं आया जब आपको जरूरत थी आम तोर पर देखा जाता है कि घर में सास अपनी बहू का थोड़े थोड़े समय पर इंतिहान लेती है और ये देखना चाहती है कि उसकी बहू अपने रिष्टों और जिम्मिदारियों को कितनी संजीदगी से निभा रही है इसके लिए कई बार वो जानबूच कर अपनी बेटी और बहू के बीच कोई न कोई मुश्किल स्थिती पैदा कर देती है आप ऐसा बिलकुल भी ना करें क्योंकि जिस दिन भी बहू को पता लगा कि आप बेवजा ही उसके सामने अपनी जूटी परेशानी रख रही है या रिष्टों का इंतिहान ले रही है तो यकीन मानिए भले ही वो आपके सामने आपसे कुछ भी ना कहे लेकिन अंदर ही अंदर दिल से वो आपसे दूर होती चली जाएगी और आपकी बातों को तवज्जो देना कम कर दीगी क्या आप ऐसा चाहेंगी? नहीं न? अगर कोई भी किसी भी कारण आपसे बात करता है और ढंग से बात महीं करता आप जब आप कुछ भी कर रहे हों, कुछ पूछ रहे हों और आपको सही डंग से जवाब नहीं दे रहा तो हो सकता है उसके मन में कोई बात हो या वो किसी कारण आपसे लड़ना चाह रहा है किसी कारण दो रिलेशनशिप्स को खराब करना चाह रहा है समझे और अगर आपको दिखाई दे रहा है और आप मनी मन जानते हैं कि आप कहीं पर भी गलत नहीं है तो दीरे दीरे करके उस इंसान से ही हटना शुरू कर दें जो ऐसे कर रहा है इसी तरह अगर आपको लगता है कि आप तो पूरी शिदत के साथ अपने रिष्टों को निभा रहे हैं लेकिन सामने वाला आपको चेक करने के लिए जूटे बहाने बनाते हुए आपके साथ बने रिष्टों का इम्तिहान ले रहा है तो ऐसे में बेहत ज़रूरी है कि आप उनसे सीधे बात करें और उन्हें समझाएं कि आसा करने से आपके रिष्टों पर किस तरह का असर पड़ता है चुप चाप, silently पीछे हटना शुरू कर दें इससे आप अपने रिलेशन्शिप्स में सारनेस नहीं लेकर आएंगे रिलेशन्शिप्स को अच्छा रखना या बुरा बनाना ये आप ही के हाथ में है किसी और के हाथ में नहीं तो अपने रिलेशन्शिप्स को हमेशा स्ट्रॉंग रखिए क्योंकि यही कल को आपके काम आते हैं रिष्टे बनाना आसान है उन्हें तोड़ना और भी आसान लेकिन मुश्किल है तो उन्हें सच्चे दिल से अच्छी तरहा निभाना सच्चे रिष्टे किस्मत से मिलते हैं इसलिए इन्हें इम्तिहान की शर्ट से ना बांधें क्योंकि रिष्टों में जान बूच कर लिया गया इम्तिहान बढ़ाता है दिलों में करवाहट और लाता है रिष्टों में दरार